हेलो गाइज, कैसे हो आप सब। उम्मीद करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। अगर आप भी गूगल पे के एप्लीकेशन को यूज करते हो तो आज की इस वीडियो को एंड तक देखना, क्योंकि गूगल पे ने एक नया फीचर यहां पे लॉन्च कर दिया है। आज से समथिंग एक महीने पहले आरबीआई ने इसका परमिशन दिया था। फाइनली गूगल पे में ये वाला फीचर आ चुका है जिसका नाम है upi credit line. नाम से आपको पता चल रहा होगा, बाकी इस वाले वीडियो में इसके बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आपको देने वाला हूं कि कहां पे ये वाला फीचर आपको मिलेगा, कैसे यूज करना है, कंप्लीट प्रोसेस आपको इस वीडियो में मिल जाएगी। तो बिना टाइम वेस्ट के वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लो ताकि आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन भी आपको मिल सके। सो गाइस, जैसा कि हम देखते आ रहे हैं कि पहले हम बैंक अकाउंट से यूपीआई पेमेंट कर सकते थे, उसके बाद यहाँ पे वॉलेट से भी स्टार्ट हुआ। कुछ कंपनीज यहाँ पे पोस्ट पेड से अपने मर्चेंट अकाउंट पे पेमेंट एक्सेप्ट करते हैं। उसके बाद हमने देखा कि जो रुपे क्रेडिट कार्ड है उससे हम यूपीआई से लिंक करके एंड उससे भी हम पेमेंट कर सकते हैं। एंड अभी समथिंग पिछले महीने ही आरबीआई ने यहाँ पे परमिशन दे दी है कि आप क्रेडिट लाइन को भी यूपीआई की तरह यहाँ पे लिंक करके एंड उससे भी पेमेंट कर सकते हो, जो कि गूगल पे में ये वाला फीचर आ चुका है जिसके बारे में मैं आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ। बाकी फोन पे में कब आएगा वो हम आगे यहाँ पे देखेंगे। तो अभी ये वाला फीचर बहुत सारे अकाउंट्स में ऐड हो चुका है। किसी किसी में अगर ऐड नहीं हुआ है तो आप वेट कर लेना, आपके अकाउंट में भी ये वाला शो कर जाएगा, या फिर एप्लीकेशन को अपडेट करके आप देख लेना। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, यहाँ पे प्रोफाइल पे आना है गूगल पे की। जैसे प्रोफाइल में आओगे तो यहाँ पे आपको इस तरीके का दिखा देगा, जिसमें आप देख सकते हो लिखा है सेटअप पेमेंट मेथड। यहाँ पे बैंक अकाउंट है, रुपे क्रेडिट कार्ड अगर आपने लिंक नहीं किया है तो कर सकते हो। यहाँ पे ऑलरेडी मैंने फोन पे का बता रखा है कि कैसे आप लिंक कर सकते हो। साइड में थंबनेल देख रहे हो, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूंगा। इस वीडियो को एंड तक देखने के बाद आप उसको भी चेकआउट कर सकते हो। एंड यूपीआई लाइट का भी ऑलरेडी मैंने यहाँ पे बता रखा है। साइड में यहाँ पे एरो है, आपको इस पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपको दिखा देगा यूपीआई पेमेंट है। उसके बाद आप बैंक अकाउंट ऐड कर सकते हो, रुपे क्रेडिट कार्ड को भी ऐड कर सकते हो। नीचे यहाँ पे ऑप्शन आ गया है ऐड क्रेडिट लाइन, यहाँ पे आप अपनी क्रेडिट लाइन को ऐड कर सकते हो और उससे आप यूपीआई पे पेमेंट कर सकते हो। जैसे फोन पे के क्यूआर कोड पे कर दिया, गूगल पे, पेटीएम, किसी के भी क्यूआर कोड पे आप पेमेंट कर सकते हो। तो अगर आपके अकाउंट में ये वाला फीचर आया है तो आप भी इसके बारे में कंप्लीट यहाँ पे जान लो कि ये किस तरीके से काम करेगा एंड ये जो क्रेडिट लाइन है वो कहाँ से ऐड होगी या फिर किसी पार्टनर से हमें कोई लिमिट मिलेगी या फिर यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा, सारा कुछ आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे आप देख सकते हो ऐड क्रेडिट लाइन है, pay with a pre sanctioned credit line, इस पे क्लिक करते हैं। यहाँ पे आने के बाद आपको दो ऑप्शन यहाँ पे मिल रहे हैं, select bank to add credit line. यहाँ पे आपको बैंक सेलेक्ट करना है, आईसीआईसीआई बैंक है या फिर स्टेट बैंक ऑफ इंडिया है। एंड यहाँ पे नीचे आप देख सकते हो लिखा है if your bank name is not listed it mean that your bank does not support credit line on Google Pay. अगर आपका अकाउंट जिस भी बैंक में है वो बैंक यहाँ पे लिस्ट नहीं है तो वो जो क्रेडिट लाइन वाली ये सर्विस है इसको सपोर्ट नहीं करता है। थोड़ा वेट कर लो, बाद में यहाँ पे नाम दिखा देगा। जैसे हमने यूपीआई लाइट का देखा था, कुछ ही बैंक ने स्टार्टिंग में सपोर्ट किया था, बाद में और भी बैंक यहाँ पे ऐड होते गए। उस तरीके से फिलहाल यहाँ पे ICICI bank and State Bank of India है। तो अगर आपका इन बैंक में अकाउंट है तो आप उसके क्रेडिट लाइन को यहाँ पे ऐड कर सकते हो, नहीं है तो आप थोड़ा सा वेट कर लेना, आपका बैंक जब भी शो करे तो उसे आप ऐड कर सकते हो। तो मेरा यहाँ पे स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में नहीं है, आईसीआईसीआई बैंक में है, तो मैं इसका यहाँ पे बता देता हूँ। जैसे आईसीआईसीआई बैंक पे क्लिक करते हैं, फाइंडिंग क्रेडिट लाइन दिखा रखा है एंड यहाँ पे आ गया है could not find credit line, can not find UPI credit line with your mobile number and selected bank account. तो मेरा अकाउंट आईसीआईसीआई बैंक में है बट क्रेडिट लाइन यहाँ पे फाइंड नहीं दिखा रखा है, मतलब जो पे लेटर की सर्विस है मैंने आईसीआईसीआई बैंक में एक्टिवेट नहीं कर रखी है। अगर आईसीआईसीआई बैंक में जो पे लेटर की सर्विस है उसे एक्टिवेट कर लेता हूँ तो वो यहाँ से लिंक हो सकती थी। उसके बाद ये लिंक होने के बाद मैं किसी भी क्यूआर कोड पे इस पे लेटर सर्विस से डायरेक्ट पेमेंट कर सकता हूँ। इसी तरीके से स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का दिखा रखा है, तो अगर स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में पे लेटर की सर्विस मिलती है तो बैंक अकाउंट के एप्लीकेशन में जाके पहले उसे एक्टिव करो और बाद में गूगल पे में जाके इस वाले यहाँ पे इसे ऐड कर लेना, जैसे मैंने यहाँ पे ऐड करके बताया। तो मेरे पास यहाँ पे आईसीआईसीआई बैंक में अकाउंट तो है बट पे लेटर मैंने एक्टिवेट नहीं कर रखा है। अगर आपका अकाउंट आईसीआईसीआई बैंक में, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में है, पे लेटर आप एक्टिवेट करके यहाँ से लिंक करके एंड यूपीआई पे पेमेंट कर सकते हो। बाकी मैंने आईसीआईसीआई बैंक का पे लेटर इसलिए यहाँ पे एक्टिवेट नहीं किया क्योंकि इसका कुछ रीजन था जिसका मैंने इस वाले वीडियो में बता रखा है। साइड में आपको थंबनेल देखने को मिल जाएगा, उसमें कंप्लीट आपको इन्फॉर्मेशन बताई है कि कैसे आपको आईसीआईसीआई बैंक का पे लेटर एक्टिवेट करना है एंड एक्टिवेट करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, रीजन भी मैंने वहां पे बता रखा है। तो आप इस वाले वीडियो को चेकआउट कर लेना, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आशा करता हूं मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको हेल्पफुल लगी है। अगर आपको ये वाला फीचर यहाँ पे मिल चुका है तो एक बार कमेंट करके जरूर से बता देना। बाकी जिनको नहीं मिला है वेट कर लेना, आपको भी ये वाला फीचर मिल जाएगा, या फिर आप एप्लीकेशन को अपडेट करके देख सकते हो। गूगल पे के क्रेडिट लाइन वाले फीचर के बारे में मैंने आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन यहाँ पे दे दी है। अगर आपको इससे ज्यादा भी कुछ जानना है तो आप इस वीडियो के नीचे कमेंट कर सकते हो। वीडियो जरा भी अच्छा लगा तो लाइक जरूर से कर देना। बाकी अगर आप बैंकिंग के रिलेटेड और भी वीडियोस देखना चाहो तो आप हमारे चैनल पर विजिट कर सकते हो। वहां पे ऑलरेडी मैंने बहुत सारे वीडियोस बना रखे हैं credit card, banking, loan, cashback offer इनके रिलेटेड, तो आप वहां से जाके चेकआउट कर सकते हो। साथ ही में ये वाला वीडियो आपको जरा भी अच्छा लगा तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे जरूर से प्रेस करना ताकि फ्यूचर में आने वाले वीडियोज के नोटिफिकेशन आपको मिल सके। आज की इस वीडियो को एंड तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।